आज है 27 जुलाई और आज का मोस्ट Important Current Affairs लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय वनस्पति शोधकर्ताओं ने किस राज्य के डोंगा सरपो क्षेत्र में एक रक्त स्रावित वृक्ष की प्रजाति ड्रैकेना कंबोडियाना की खोज की है? तो असम में इसकी खोज की गई है। असम के पश्चिमी कार्बी आंगलोंग के डोंगा सरपो क्षेत्र में इस प्रजाति की खोज की गई है और यह पहली बार है जब भारत में ड्रैगन ट्री प्रजाति की खोज की गई है। ठीक है, तो ड्रैकेना कंबोडियाना इसका नाम है इस पेड़ का। यह जो पेड़ है इसको काटने पर लाल रंग का चमकीला रस निकल रहा है, बिल्कुल रक्त के जैसा। ठीक है, तो इसकी खोज की गई है असम में। अब हम असम का बात कर लिए तो इसके बारे में जान लेते हैं। असम भारत का उत्तर पूर्वी राज्य है और सात राज्यों से इसकी सीमा लगती है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और पश्चिम बंगाल। दो देशों से भी इसकी सीमा लगती है, भूटान और बांग्लादेश। गठन हुआ था 26 जनवरी 1950 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से सत्रहवें नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से पंद्रहवें नंबर पे है। साक्षरता दर है बहत्तर दशमलव एक नौ प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ अंठावन। कैपिटल है दिसपुर। मुख्यमंत्री हैं सर्वानंदा सोनोवाल। गवर्नर हैं यानी राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। लोकसभा सीट चौदह, राज्यसभा सीट सात, विधानसभा सीट एक सौ छब्बीस, जिलों की संख्या तैंतीस है। मुख्य न्यायाधीश हैं अरूप कुमार गोस्वामी। ये गुवाहाटी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। गुवाहाटी हाईकोर्ट के अंतर्गत तीन राज्य आते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम। ठीक है, राजकीय पशु है एक सींग वाला गेंडा। राजकीय पक्षी है श्वेत पंख वाला काठ बत्तख। राजकीय वृक्ष है होलोंग। राजकीय फूल है द्रौपदी माला। बगुरुम्बा तथा बिहू यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi Orang national park, Dibru Saikhowa national park तथा नमेरी नेशनल पार्क सभी असम में हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा द्वारा जारी विश्व रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम को निम्न में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारतीय फुटबॉल टीम को एक सौ तीनवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो भारत जो है एक सौ तीनवें स्थान पर है हाल ही में फीफा द्वारा जारी विश्व रैंकिंग में। इस रैंकिंग में प्रथम स्थान पे कौन सा देश है? बेल्जियम। दूसरे स्थान पे ब्राजील है। तीसरे स्थान पे फ्रांस है। अच्छा, एक चीज बताइए, 2018 में फीफा विश्व कप किसने जीता था? फ्रांस ने जीता था, क्रोएशिया को हराकर।
इसी रैंकिंग में एशियाई देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? अठारहवां स्थान मिला है। और एशियाई देशों में प्रथम स्थान पे कौन सा देश है? ईरान है। फीफा का बात किए हैं, जान लीजिए फीफा के बारे में। फुल फॉर्म होता है international federation of association football. स्थापना 1904 में की गई थी। हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं गियानी इन्फेंटिनो, महासचिव हैं फातिमा समौरा। सदस्य देशों की संख्या 211 है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के अनुसार देश के किसी भी जिले में कितने केस चाइल्ड रेप एवं पोक्सो एक्ट के तहत दर्ज होने पर वहां एक स्पेशल पोक्सो कोर्ट बनाया जाएगा? तो 100 ऐसे केस जो कि चाइल्ड रेप एवं पोक्सो एक्ट के तहत दर्ज होंगे तो वहां पर एक स्पेशल पोक्सो कोर्ट बनाया जाएगा। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को यह निर्देश जारी करके बताया है। और ये पोक्सो कोर्ट जो बनाए जाएंगे बिल्कुल 60 दिनों के अंदर ही बनाए जाएंगे। ठीक है, पोक्सो का फुल फॉर्म क्या होगा नीचे लिख दिया हूं, देख लीजिए, protection of children from sexual offences. अब हम यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी जान लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी 28 जनवरी 1950 को, लेकिन फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के नाम से इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1935 को ही की गई थी। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं रंजन गोगोई। वर्तमान में न्यायाधीशों की संख्या 30 प्लस 1 है, यानी 30 न्यायाधीश हैं, एक मुख्य न्यायाधीश है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का मोट्टो है यतो धर्मस्ततो जया। रक्षा मंत्रालय ने किस नाम से रक्षा उत्पादन विभाग के विभिन्न कार्यक्रमों और योजनाओं की प्रभावी निगरानी के लिए डैशबोर्ड लॉन्च किया है? किस नाम से? www.ddpdashboard.gov.in के नाम से डैशबोर्ड लॉन्च किया है रक्षा मंत्रालय ने। ठीक है, वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। हाल ही में कारगिल विजय दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया गया। हर वर्ष 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन कारगिल युद्ध में भारत ने जीत हासिल की थी। 26 जुलाई 1999 को कारगिल युद्ध शुरू हुआ था 3 मई 1999 को और समाप्त हुआ था 26 जुलाई 1999 को। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, 2019 में कारगिल विजय की 20वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। निजी उद्योगों में स्थानीय युवाओं के लिए 75% नौकरियां आरक्षित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? आंध्र प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने निजी उद्योगों में स्थानीय युवाओं के लिए 75% सीट आरक्षित किया है। हाल ही में आंध्र प्रदेश विधानसभा ने Andhra Pradesh employment of local candidates in industries and factories act 2019 pass किया है। ठीक है, तो इसी तरह से आंध्र प्रदेश ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है। आंध्र प्रदेश के बारे में जान लीजिए। आंध्र प्रदेश की सीमा भारत के पांच राज्यों को छूती है, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। क्षेत्रफल की दृष्टि से आठवें नंबर पे, जनसंख्या की दृष्टि से दसवें नंबर पे है। साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव जीरो दो प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ तिरानवे, कैपिटल अमरावती। मुख्यमंत्री हैं जगनमोहन रेड्डी, गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, हाल ही में ये नए राज्यपाल बने हैं आंध्र प्रदेश के। लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट एक सौ छिहत्तर है। एक सीट पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। विधान परिषद की सीट की संख्या अंठावन है, जिलों की संख्या तेरह है। मुख्य न्यायाधीश हैं विक्रम नाथ। राजकीय पशु है काला हिरन, राजकीय पक्षी है रामा चिलुका, राजकीय वृक्ष है नीम, राजकीय फूल है चमेली। यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है कुचिपुड़ी। वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क तथा पापीकोंडा नेशनल पार्क सभी आंध्र प्रदेश में है। श्री साइलम बांध, आलामाती बांध, बासवा सागर बांध, ये तीनों बांध कृष्णा नदी पर हैं। हाल ही में जारी डब्ल्यू टी ए रैंकिंग में किस महिला खिलाड़ी को पहला स्थान मिला है? एशले बार्ती को प्रथम स्थान मिला है, दूसरे स्थान पर नाओमी ओसाका है, तीसरे स्थान पर कैरोलिना प्लिस्कोवा है। एशले बार्ती जो हैं उन्नीस सौ छिहत्तर के बाद डब्ल्यू टी ए रैंकिंग में प्रथम स्थान हासिल करने वाली ऑस्ट्रेलिया की प्रथम महिला टेनिस खिलाड़ी बन गई हैं। ठीक है, तो ये ऑस्ट्रेलिया की टेनिस खिलाड़ी हैं Ashleigh Barty. French Open 2019 महिला एकल वर्ग में फ्रेंच ओपन 2019 का खिताब एशले बार्ती ही जीती थी। ठीक है, दूसरे स्थान पर नाओमी ओसाका हैं, ये जापान की टेनिस खिलाड़ी हैं। ठीक है, और इन्होंने महिला एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 का खिताब जीता था। तीसरे स्थान पे कैरोलिना प्लिस्कोवा हैं, ये कहाँ की हैं? चेक गणराज्य की हैं। ठीक है, यहाँ पे हम डब्ल्यू टी ए का बात किए, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म होता है वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन। स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी। हेडक्वार्टर सेंट पीटर्सबर्ग में है। वर्तमान में प्रेसिडेंट है Mickey Lawler, chairman and CEO हैं स्टीव सिमोन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में launch Indo Pak relations beyond Pulwama and Balakot नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक को लिखे हैं डॉक्टर यू वी सिंह ने। ऑप्शन डी सही उत्तर है। ठीक है, तो बहुत सारे पुस्तक जो है लॉन्च हो रहे हैं, ये सारे पुस्तक काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आने वाले एग्जाम्स के लिए, एकदम से ध्यान में रखिएगा। Indo Pak relations beyond Pulwama and Balakot नामक पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर यू वी सिंह.
कार्यस्थल पर यौन शोषण के लिए पुनर्गठित मंत्री समूह के प्रमुख कौन बने हैं? तो इस मंत्री समूह के प्रमुख बने हैं गृह मंत्री अमित शाह। ऑप्शन ए सही उत्तर है। और इस मंत्री समूह के सदस्य कौन कौन हैं? तो इस मंत्री समूह के सदस्य हैं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, स्मृति ईरानी। इनके पास महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है, साथ साथ में कपड़ा मंत्रालय भी है। ठीक है, तो ये तीनों इस मंत्री समूह के सदस्य हैं और इस मंत्री समूह के प्रमुख बने हैं अमित शाह। भारतीय नौसेना का कौन सा युद्धपोत रूसी नौसेना दिवस परेड में भाग लेने के लिए सेंट पीटर्सबर्ग पहुंचा है? यानी रूस पहुंचा है। रूस का एक शहर है सेंट पीटर्सबर्ग। आईएनएस तरकश जो है रूस की यात्रा पर है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। ठीक है, आईएनएस तरकश जो है तेग श्रेणी का युद्धपोत है, जिसे रूस के कलिनिनग्राद के यंतर शिपयार्ड में बनाया गया था। आईएनएस तरकश को कब कमीशन किया गया था भारतीय नौसेना में? 9 नवंबर 2012 ईस्वी को। ठीक है, भारतीय नौसेना के प्रमुख कौन है वर्तमान में? भारतीय नौसेना के प्रमुख है करमबीर सिंह। अब जानिए यहाँ पे रूस के बारे में। रूस जो है विश्व का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। कैपिटल है मॉस्को, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, संसद का नाम है ड्यूमा और मुद्रा का नाम है रूबल। अगला क्वेश्चन है, संसद की पुनर्गठित लोक लेखा समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो संसद की पुनर्गठित लोक लेखा समिति के नए अध्यक्ष बने हैं अधीर रंजन चौधरी। ऑप्शन सी सही उत्तर है। कांग्रेस पार्टी की तरफ से लोकसभा सांसद हैं अधीर रंजन चौधरी। साथ साथ में पार्टी की तरफ से लोक लेखा समिति में एकमात्र सदस्य भी हैं। ठीक है, इन्हें अब अध्यक्ष बनाया गया है। इस समिति में लोकसभा के पंद्रह सदस्य हैं और राज्यसभा के सात सदस्य हैं। इनकी नियुक्ति किसने की है? वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने इनकी नियुक्ति की है। ठीक है, ये लोक लेखा समिति जो है ये 24 जुलाई 2019 से प्रभावी हो गया है, जिसकी अवधि 30 अप्रैल 2020 तक की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उपराष्ट्रपति द्वारा launch new age technology and industrial revolution 4.0 पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक को लिखे हैं नरेंद्र जाधव। ऑप्शन डी सही उत्तर। नरेंद्र जाधव वर्तमान में राज्यसभा सांसद हैं। इन्होंने यह पुस्तक लिखी है new age technology and industrial revolution 4.0। ठीक है, हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने इस पुस्तक को लॉन्च किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, फॉर्च्यून ग्लोबल 500 रैंकिंग 2019 के अनुसार विश्व में कौन सी कंपनी शीर्ष पर है? तो विश्व में वॉलमार्ट शीर्ष पर है और भारत में रिलायंस इंडस्ट्री प्रथम स्थान पर है। विश्व में रिलायंस इंडस्ट्री का स्थान जो है एक सौ छवां है। दूसरा क्वेश्चन था, भारत ने पहली बार किस वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था? तो भारत जो है पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में 1934 में भाग लिया था। बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर जो है गलत दिया था। 1934 में पहली बार भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था। हालांकि राष्ट्रमंडल खेलों की शुरुआत की गई थी 1930 में। ठीक है, अब चलिए आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर है? दूसरा क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पर आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही डेली करंट अफेयर का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा।